हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी के लिए kaksha 10 Hindi का अर्धवार्षिक परीक्षा का एक प्रकार का viral paper लाए हैं, जो आपके स्कूलों में यही पेपर आ रहा है। अभी तक आपका अर्धवार्षिक परीक्षा नहीं हुआ है तो इस पेपर को आप देखें और सभी प्रश्नों को एकदम तैयार करके आप अर्धवार्षिक परीक्षा देने जाइएगा। यहाँ पे देखिए आपका समय जो रहेगा तीन घंटा का समय रहने वाला है और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का आपका रहेगा। यहाँ पे कुछ नोट दिए गए हैं, ठीक है। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। एक से बीस तक जो प्रश्न रहेंगे जो बहुविकल्पी है उसे ओ एम आर सीट पर हल करना रहेगा, ठीक है। यहाँ से प्रश्न स्टार्ट होता है खंड अ। पहले इस प्रश्न को बताने के लिए आप पूरा इस पेपर को देख सकते हैं, एकदम रियल पेपर है, आपके स्कूल में यही पेपर आया हुआ है, तो आप इस पेपर को एकदम देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र जो हैं लेखक हैं, यानी कि आपको बताना है कि जो पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी हैं वो किस युग के लेखक हैं। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के ऑप्शन पर टिक मारिएगा। जिसे देखिए भारतेंदु युग के हैं, द्विवेदी युग के हैं, शुक्ल युग के हैं या शुक्लोत्तर युग के हैं। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा इस प्रश्न को कि जो पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी हैं ये आपके भारतेंदु युग के लेखक हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र जी हैं भारतेंदु युग के लेखक हैं। अगला प्रश्न देखिए, देखिए कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी सभी प्रश्नों को एकदम एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। देखिए अगला है कि सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं, यानी सेवा सदन जो है इसके उपन्यास जो है इसके लेखक कौन है, ये सभी आप सभी को याद होगा। जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो कमेंट बॉक्स में आप उसका आंसर लिख सकते हैं। देखिए ऑप्शन है प्रेमचंद्र जी है, जैनेन्द्र है, यशपाल है या जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो सेवा सदन जो है ये मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया एक प्रकार का उपन्यास है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कि सेवा सदन जो है मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया है। अगला देखिए जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है। देखिए नहीं वाला जो प्रश्न रहता है इसको ध्यान से लगाया कीजिए, आप जल्दीबाजी में इस प्रश्न को जरूर गलती कर देते हैं। बहुत सारे छात्र ये प्रश्न गलती करके चले आते हैं, इसलिए कि वो प्रश्न सही से नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पूछा नहीं, यहाँ पे ऑप्शन है लहरों के राजहंस होगा, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त। देखिए जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखा गया ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, स्कंदगुप्त जयशंकर प्रसाद जी ने लिखा है, जबकि लहरों के राजहंस जो है मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया है। तो देखिए यहाँ पे नहीं पूछा है तो जयशंकर प्रसाद के द्वारा कौन नहीं लिखा गया, लहरों के राजहंस। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जयशंकर प्रसाद के द्वारा लहरों के राजहंस नहीं लिखा गया है, ये लहरों के राजहंस जो है मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, शुक्ल युग के समय अवधि माना जाता है, यानी जो शुक्ल युग है उसकी समय अवधि कब से कब तक माना जाता है। उन्नीस सौ छत्तीस से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस के बीच का जो समय है शुक्ल युग माना जाता है, या उन्नीस सौ नब्बे से लेकर उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस, अट्ठारह सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ ईस्वी तक। यहाँ देखिए शुक्ल युग की जो समय अवधि माना जाता है उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस तक के बीच का जो समय है शुक्ल युग की समय अवधि माना जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, रीति की रचना, यानी रीति का मतलब होता है रीति काल की रचना आपको बताना है कि रीति काल की रचना कौन है। रामचंद्रिका है, प्रिय प्रवास, प्रेम माधुरी, रामचरितमानस है। तो रीति काल की जो रचना है वो रामचरितमानस है, अरे रामचंद्रिका है। तो यहाँ पे आप क्या लगाएंगे, रीति काल की जो रचना है रामचंद्रिका है। अगला देखिए प्रश्न, साहित्य और कला की रचना, यानी साहित्य और कला जो है किसके द्वारा लिखा गया है ये आपको बताना है। सुमित्रानंद पंत की है, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की है, भगवत शरण उपाध्याय की है, या जयशंकर जयप्रकाश भारती की है। तो साहित्य और कला जो है भगवत शरण उपाध्याय के द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, दीपशिखा सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है और एक प्रकार का वायरल प्रश्न है, ये बहुत पूछता है आपके पेपर में कि दीपशिखा काव्य संग्रह है, यानी कि किसके द्वारा ये लिखा गया ये बताना है। जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखा गया है, महादेवी वर्मा के द्वारा, सुभद्रा कुमारी चौहान, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो दीपशिखा किसके द्वारा लिखा गया है आप सभी को याद होगा, महादेवी वर्मा के द्वारा लिखा गया है। अगला देखिए, प्रसिद्ध आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक है। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आपके पेपर में और बोर्ड के एग्जाम तक ये प्रश्न पूछा जाता है। क्या भूलूं क्या याद करूं यह क्या है, तो हरिवंश राय बच्चन के द्वारा लिखा गया है। साथ में याद रखिएगा कि क्या भूलूं क्या याद करूं यह क्या है आपका एक आत्मकथा है। साथ में याद जरूर रखिएगा, आपसे प्रश्न पूछ लेता है क्या भूलूं क्या याद करूं यह क्या है, तो ये एक आत्मकथा है। किसके द्वारा लिखा है, हरिवंश राय बच्चन के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न को देखिए, बिहारी किस युग के कवि हैं? इसको भी याद रखिए कि बिहारी किस युग के कवि हैं, आधुनिक काल, रीति काल, भक्ति काल या आदि काल। तो जो बिहारी जी हैं, बिहारी जी हैं किसके लेखक हैं, तो यह आपके रीति काल के लेखक हैं। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, ठीक है, ध्यान दीजिए। तार सप्तक के संपादक कौन है? केशव जी हैं, नरेंद्र शर्मा है, भवानी प्रसाद मिश्रा है, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय जी हैं। तार सप्तक के रचनाकार कौन है? तो ये है आपके सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन या अज्ञेय। तो कभी कभी आपको पूरा, तो ये पूरा नाम न दे के आपको क्या दे देता, अज्ञेय खाली दे देता, तो आप याद रखिएगा ना, तार सप्तक जो है अज्ञेय के द्वारा लिखा गया है। अगला देखिए, संचारी भावों की संख्या क्या है, यानी संचारी भावों की संख्या कितना है, तो इसे याद रखिएगा टोटल तैंतीस होता है, तो संचारी भावों की संख्या तैंतीस है। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का कि मुख मयंक सम मंजू मनोहर पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो ये अलंकार आप जरूर पढ़ लीजिएगा। रूपक अलंकार क्या होता है, उपमा क्या होता है, अनुप्रास अलंकार क्या होता है, ये सभी अलंकारों का आप जरूर पढ़िएगा। तो मुख मयंक सम मंजू मनोहर, यहाँ पे एक दूसरे की तुलना किया जा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार हो जा रहा है। कौन सा अलंकार होगा, मुख मयंक सम मंजू मनोहर में एक दूसरे की क्या क्या उपमा एक दूसरे से किया जा रहा है, तो यहाँ कौन सा अलंकार हो जाएगा, उपमा अलंकार होगा। अगला प्रश्न देखिए, रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। तो रोला छंद ये जरूर याद रखिएगा, इसमें कितनी मात्राएं होती हैं, तो ये होती है आपकी इसमें मात्राओं की संख्या जो होता है चौबीस होता है कि रोला छंद के प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती है, तो इसका सही जवाब ये हो जाएगा। यहाँ पे देखिए निष्कपट शब्द में उपसर्ग है। देखिए इस तरह देखें तो आपको बता दें कि इस ऑप्शन के अनुसार तो आपका होगा, लेकिन सही से देखा जाए तो निष्कपट, निष्कपट जो होता है इसमें आपका जो उसका उपसर्ग होता है वो होता है आपका निस, ठीक है। ये आपको निस देखिए ये ऑप्शन मत लगा दीजिएगा, यहाँ पे कौन सा होता है, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निष्कप निष्कपट जो होता है उसमें निस आपका उपसर्ग है। उपसर्ग का मतलब होता है कोई शब्द दिया जाता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द या अक्षर जुड़ा होता है वही आपका क्या होता है, उपसर्ग होता है। अगला देखिए पंद्रह, साहित्यिक में कौन सा प्रत्यय है। देखिए प्रत्यय का मतलब होता है कि कोई शब्द दिया है उसके लास्ट में कौन सा शब्द जुड़ा है वही उसका क्या कहलाता है, प्रत्यय कहलाता है। देखिए साहित्यिक का संधि विच्छेद करेंगे तो साहित्य धन इक आता है, क्या आता है इसमें, साहित्य अलग लिखेंगे और इक को अलग लिख देंगे। देखिए यहाँ पर कैसे लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे साहित्य, साहित्य और धन क्या बनाना, इक। यहाँ पर लास्ट में क्या जुड़ा है इसमें, इक जुड़ा है ना, तो यही इसका क्या हो जाएगा, प्रत्यय हो जाएगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलह नंबर देखिए, धान कोठी में कौन सा समास है, ठीक है। तो देखिए आपका ऑप्शन है कर्मधारय हो जाएगा, अव्ययीभाव हो जाएगा, द्विगु हो जाएगा, तत्पुरुष हो जाएगा। तो धान कोठी में जो होता है आपका एक तत्पुरुष समास होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। धान कोठी का मतलब होता है धान का कोठरी होता है। तो देखिए यहाँ पे कौन सा समास होगा, ये हो जाएगा आपका। अगला देखिए, गोरा का तत्सम रूप, यानी तत्सम मतलब होता है कि आपका शुद्ध रूप बताना है कि गोरा का शुद्ध रूप क्या होता है, गौर, सफेद, गोरी या गौर। तो यहाँ पे गोरा की याद रखिएगा गौर होता है, क्या होता है, गौर। तो यहाँ पे ये इसका सही जवाब आपका हो जाएगा। अगला देखिए, सदैव का संधि विच्छेद होता है। तो देखिए संधि विच्छेद क्या होता है इसका, सदा धन एव होता है। इसको याद रखिए, बहुत पेपर में आपके आता है। सदा धन एव क्या हो जाता है, इसका संधि विच्छेद हो जाता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगले प्रश्नों को देखिए, फलेन शब्द का वचन विभक्ति आप जरूर याद रखिएगा, फल वाला, ये भी आपके पेपर में आता है। तो फलेन में जो होता है आपका तृतीय विभक्ति होता है और एक वचन रूप तो रूप होता है। इस विभक्ति और वचन को आप जरूर याद रख लीजिएगा। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए, हस्ती शब्द का पुरुष वचन बताना है कि हस्ती जो होता है उसमें कौन सा पुरुष है कौन सा वचन है। तो यहाँ पे हस्ती में जो होता है प्रथम पुरुष होता है और एक वचन रूप होता है। जैसे हस्ती, हस्त, हसंती स्त्री याद किए होंगे आप लोग, तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हस्ती शब्द का जो आपको पुरुष कौन सा होता है, वचन कौन सा होता है, तो ये प्रथम पुरुष होता है, एक वचन रूप होता है। अब देखिए यहाँ से आपके वर्णात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं, खंड ब है। देखिए सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए क्या है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्न के उत्तर देना है। ये देखिए आपका दिया है, विश्वास मित्र जीवन की एक ही औषध है, हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों में हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों को हमें बचाएंगे। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है। आपको पढ़ने से कुछ ऐसे गद्यांश दिए जाते हैं कि जिसे आप पढ़ेंगे तो उसी से आपको उसको पाठ का नाम पता चल जाएगा। देखिए यहाँ क्या है, मित्र शब्द दिया है, यानी किससे लिया गया है, मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। अब यहाँ देखिए इससे संबंधित आपसे सवाल कैसे पूछता है, पूछे गए उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए आपको देगा तो संदर्भ लिख लीजिएगा। इसके साथ में गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। सच्चे मित्र को माता के समान किस प्रकार बताया गया, इसके बारे में आप सभी को एकदम तैयार इस गद्यांश को कर लीजिएगा। ठीक है, लिखने का तरीका क्या होता है सब आपको पहले बताया जा चुका है, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। अथवा में देखिए दिया है, चाहे वो प्रश्न आ रहा तो कीजिएगा या अथवा देखिए। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम निंदा है, जो व्यक्ति की ईर्ष्यालु होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना रहता है। पढ़ने के बाद यहाँ गद्यांश का वही काम करना, संदर्भ लिखना है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है। ईर्ष्यालु व्यक्ति दूसरे की निंदा क्यों सोचकर करता है, मतलब क्या सोचकर करता है, ये सभी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। अगला देखिए प्रश्न, दिए गए पद्यांश, अब पद्यांश से संबंधित आपसे सवाल पूछे गए हैं कि पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों को उत्तर दीजिए। जितने प्रश्न बता रहे हैं आप कॉपी पे इसको लिख लीजिए और सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए। या आपके अर्धवार्षिक पेपर के साथ के साथ आपके बोर्ड के एग्जाम में भी ऐसे ही प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इससे भी संदर्भित संदर्भ पूछता है आपसे, रेखांकित अंश की व्याख्या पूछता है। अगला है कि धनुष भंग के लिए विश्वामित्र का भी श्री राम को आज्ञा देना क्यों अनुचित लग रहा था। ये सभी इससे संबंधित तीन प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। ये सभी प्रश्न आप एक बार देख के सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कीजिए। अथवा देखिए, चरण कमर बंदो हरिराय, ये बोर्ड के एग्जाम के लिए भी सबसे ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है और आपके अर्धवार्षिक पेपर के लिए भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लंघे अंधे को सब कुछ दर्शाई। ये देख लीजिए और इसे आप अपने बुक में देख के उसको निशान लगा के इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिए। ठीक है, इससे क्या होगा कि आपका इसी बहाने आपका बोर्ड का एग्जाम की तैयारी भी हो जाएगी। ये इसलिए कि यही सब प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए पद्यांश में सूरदास किसके चरण के बार बार वंदन किया है, इसके बारे में बताना है। साथ में पद, प्रस्तुत पद्यांश का भावार्थ आपको स्पष्ट करना है कि यानी इसका भाव क्या है। प्रस्तुत पद्यांश में कौन से अलंकार है, यानी अलंकार के बारे में आपको बताना रहता है। अब देखिए दिए गए संस्कृत पद गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। देखिए ये प्रश्न ऐसा है कि जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 2023, 2022 में ये सभी प्रश्न आपके कई बार पूछा गया है। इस प्रश्नों को आप तैयार कीजिए जिससे आपको बोर्ड का एग्जाम भी तैयार हो जाए। देखिए यहाँ से देखिए यहाँ तक पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका हिंदी में अनुवाद करना है, साथ में क्या करना है इसका संदर्भ भी लिखना रहता है। देखिए अथवा में दिया है कि नागरिका बहुकालम यावत अचिंत्यत, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक आप पहले ध्यान से पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखना है, संदर्भ के साथ में इसकी व्याख्या करना। आप सभी को पता है ये प्रश्न कैसे करना है। अगला प्रश्न देख लीजिए किस प्रकार से आपके पेपर में आने वाला है। पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना रहता है। देखिए यह क्या है आपका, अब इसके पहले एक गद्यांश था, ये आपका पद्यांश है, इसको आपको पढ़ना रहता है। इसमें से क्या करना है, इसका पद्यांश लिखना है और संदर्भ लिखना है। अथवा में दिया रहता है। सभी प्रश्नों को देख के एकदम तैयार कर लीजिए आप ना। यहाँ पे ये भी आपका क्या है, तो इन दोनों में से किसी एक ही प्रश्न को आपको करना रहता है। आगे देखिए मुक्तिदूत खंडकाव्य के प्रथम सर्ग की कथावस्तु संक्षेप में लिखिए, अथवा या इसको कीजिए, या अथवा में दिया है कि महात्मा गांधी की चरित्रिक विशेषताओं का लिखिए, यानी विशेषता कि महात्मा गांधी जी की क्या विशेषता है इसके बारे में। तो चाहे इस प्रश्न को कीजिएगा चाहे इस प्रश्न, दोनों में से किसी एक ही प्रश्न करना रहता है। और यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम पूछे जाते हैं। तो इससे आपको दो फायदे हो जाएंगे, आपको बोर्ड के एग्जाम की भी तैयारी हो जाएगा, आप अर्धवार्षिक की भी तैयारी कर लेंगे। देखिए 26 का क, यहाँ से क्या करना है कि रचना लिखना रहता है, यानी कि किसी एक कवि का या एक लेखक का जीवन परिचय लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए लेखक का नाम दिया है भगवत शरण उपाध्याय, जयशंकर प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल, ये तीन आपके आते हैं। इस तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम बोर्ड के एग्जाम के साथ साथ आपको अर्धवार्षिक परीक्षा में भी लिखना रहता है। अगला देख लीजिए, दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचना कर लिखना रहता है। जिससे महाकवि सूरदास का, महादेवी वर्मा या बिहारी लाल, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में और अर्धवार्षिक पेपर में लिखना रहता है। अगला देखिए, अपनी पाठ्य पुस्तक के कंठस्थ में कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। ठीक, आपको एक श्लोक जरूर याद करना है, आपको ये एकदम सेम टू सेम यही प्रश्न आपको मिलेगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो का संस्कृत में अनुवाद करना रहता है कि इसका संस्कृत में अनुवाद कैसे करेंगे। जैसे तुम पुस्तक पढ़ो, उमा भोजन पकाएगी, वृक्ष से फल गिरते हैं, सदा सच बोल बोलो। तो इन चारों में से किसी दो का ही आपको क्या करना है, संस्कृत में अनुवाद करना है। इसके साथ में देखिए आपसे प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में आपको देना है। जैसे वाराणसी नगरी कस्य कुल स्थिता, वीर भाव किम कथ्यते, ग्रामीणात का उपहासत। यहाँ से देखिए ये पूछा है, ये चार प्रश्न पूछा है, चार में से दो का ही उत्तर आपको देना है, चारों का नहीं देना है। इसके साथ में देखिए आपका है कि निम्नलिखित में से किसी एक का विषय पर निबंध लिखना है। आपको चार पांच पॉइंट देता है, इस पॉइंटों में से आपको क्या करना है, किसी एक पर ही निबंध लिखना है। या आपके अर्धवार्षिक के साथ साथ में बोर्ड के एग्जाम में यही निबंध पूछा जाता है कि देश प्रेम पे, प्रदूषण में अभिशाप है, अनुशासन का महत्व, मेरा प्रिय कवि, ये सभी जो टॉपिक है यही आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। यह था आपका संपूर्ण हिंदी। इस संपूर्ण हिंदी का एकदम पेपर था, इसको आप जरूर तैयार कर लीजिए।